नमस्कार स्वागत आपका न्यूस वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारूल त्यागी और आप देख रहे हमाँ खास कारकम गुड मॉनिंग इंडिया गुड मॉनिंग इंडिया में खबरों का रुख कर लेते हैं भगवान जगनात की 144 भी रत यात्रा आज जवालपुर शेत्र में सिर्थ भगवान जगनात के मंदिर से निकाली जाएगी आज रत यात्रा के इश्रुवात से पहले के इंडिया ग्रह मंत्री अमिश शाह ने मंदिर में मंगल आर्थी में हिस्सा लिया रत यात्रा में सीमित संक्या में कुछ निशिंत लोगों को ही हिस्सा लेने के अनुमती होगी और इस दौरान कोरोना वायरस संबदें दिशा निर्देशों का भी पूरी तरह से पालन किया जाएगा बता दें कोरोना वारस महमारी के मदिन नजर रत यात्रा में केवल तीन रतों और दो अन्य गाड़ियों के अलावा किसी भी प्रकार के वाहन को हिस्सा लेने की अनुमती नहीं है इस बार रत यात्रा के दौरान गायन मंदली अखाड़े हाती या सजे हुए ट्रकों के अनुमती नहीं दी जाएगी इस बार यात्रा को चार से पांच घंटे में ही पूरी करने की योशना वनाई गई है बता दें रत यात्रा के मार्ग में लोग एकतरित नहीं हो इसके लिए भी पूरे मार्ग पर सुबह से लेकर दोपहर तक कर्फ्यू लागू किया गया है सारसपूर में इस बार भोजन अवकाश के दौरान बड़ी संक्या में लोग एकतरित नहीं होंगे दोपहर में रत यात्रा के से गुजरने के साथ ही मार्ग में पढ़ने वाले लाकों से कर्फ्यू खटता जाएगा परंपरा के मताबिक हर बार की तरह खलासी समुदाय के युवा ही भगवान जगनात समय तीनों रतों को खीचेंगे इस बार के वल साथ युवाव को ही रतों को खीचने की अनुमती दी गई है जिसमें से बीस बीस युवाव प्रतेक रत को खीचेंगे उत्ताप्रदेश में अगले साल होने वाले विदासवाज चुनाव से पहले आरसेस ने एक बड़ा फैसला लिया है दरसल चुनाव के मदे नजर आरसेस ने शोशल मीडिया की सभी प्लेटफॉर्म पर अपनी सकृता को बढ़ाया गा इसके साथ ही कोरोना वाइरस की वज़ा से डेर साल से बड़ी बंद पड़ी शाकाओ को भी नए सीरे से शुरू किया गया है इसे हाई टेक कैसे बनाए जाए इसको लेकर देश फर के पददिकारियों से सुजाव लिये जा रहे हैं यूपी के चित्रकूट में आरसेस की एहम बैटक चल रही थी इस बैटक में आरसेस प्रमुक मोहन भागवार, दतत्रे, खोस्पले और शामिल हुए थे वहीं आरसेस ने कोरोना के संभावे तीसी लहर को लेकर कमर कस्री है लहर के दस्तक से पहले उसका सामना करने के लिए पूरे देश में कारकरताओं को के लिए ट्रेनिंग का आयरजन भी होगा प्रसेक्षित हुए कारकरता लगबग ठाई लाख जगाओं पर पहुँच का तीसी लहर में लोगों की मदद करेंगे बता दे अंगस्त के भाईने तक सुएस सेवकों की ट्रेनिंग पूरी की जाएगी इसके बाद सितंबर से ये सुएस सेवक गाओं और बस्तियों में जाका लोगों की तीसी लहर में सच्चेत रहने की लिए जागरुग भी करेंगे इस अभ्यान के तहट कई लोगों को जोडने का भी काम किया जाएगा उत्ता प्रदेश में अकाशे बिजली का बहेंकर कहट देखने को मिला है अलग अलग जगा पर 18 लोगों ने अपनी जान गवादी है बता दें प्रियागराच फिरोजबाद ही नहीं सिर्फ कई जगा पर अकाशे बिजली गिरने से कई लोगों की जान चली गई फिरोजबाद जले में भीशन गर्मी के बाद तेज बरसात ने दस्तक दी लेकिन उस समय लोगों कोई ये नहीं बता था कि ये बरसात आफ़त लाने वाली है गाउं में कोहरा मचाने वाली है फिरोजबाद के तीन गाओं में तीन लोगों ने अकाशे बिजली की वज़ा से अपनी जान कवा दी शिकोहबाद के गाओं नगला उमर में दो किसान राम सेवक और हेमराज अपने खेत पर काम कर रहे थे कि तभी तेज बारिश आ गई और ये दोनों नीम के पेड़ के नीचे पैट गए तभी अकाशे बिजली पेड़ पर गिरी और इन दोनों की वही मोत हो गई बता दे दूसरा गाओं नगला चाट में भी एक किसान अमर सिंग की अकाशे बिजली गिरने से जान चली गई प्यागराश की बात करें तो वहाँ भी अकाशे बिजली गिरने से 14 लोगों की जान चली गई है इसमें सौराओं इलाके में 6 लोगों की मौत हुई कर्चना इलाके में 2 लोगों की गुई 12 इलाके में 3 लोगों की जान गई वहीं कोशांबी में भी चार जबकी कानपूर देहात में अकाशे बिजली की चपेट में आने से पांच लोगों की चांद चली गई जैपूर की बात करें तो जैपूर में भी भारी बारिश की वज़ा से बड़ी दुरगटना हो गई एडिशनल कमिशनर राहूल प्रकाश ने आमेर में अकाशे बिजली गिलने की वज़़ से बारा लोगों की मौत की पुष्टी की है सोमवार को फिर से आज जनता दर्बार लगने जा रहा है दरसल मुख्यमंतरी नितेश कुमार एक बाप फिर से जनता के दर्बार कारेकरम में उपस्त रहेंगे सुभा साड़े दस बज़े से मुख्यमंतरी आम लोगों की शिकायते सुनेंगे कोरोना प्रोटकॉल की वज़े से जनता दर्बार खोड़ा अलग होगा मुबाइल आप से शिकायते लगाई जाएंगी और अधिक्तम 300 से 400 लोगों की शिकायते सुनी जाएंगी मुख्यमंतरी सचीवाले सेत संबादकक्ष में जनता के दर्बार में विशισ रूपसे सरंचना का نирमान कराया गया है संबादकक्ष के चार गेट पर जनता दर्बार में पुहँचे लोगों की जाँच के लिए डॉक्टरों को लगाया गया है यहां उनकी थर्मल स्क्रीनिंग की जाएगी जनता दर्बार में आने से पहले संबंदे जला प्रसाशन द्वारा आवेदक का आटी पीसी आर जांच रनिवारे रूप से कराना है इसके अधार पर ही जनता दर्बार में एंट्री मिल सकेगी उत्रप्रदेश सरकार ने रविवार को कोरोना संबंदे नई काइडलाइन्स जारी कर दी है पतादे कर्फ्यू का टाइम घटा कर दो घंटे की धील दे दी गई है नई दिशा निर्देशों के अनुसार राज्य के सबी जुलों में सोंबार यानी 12 जुलाई से शरनिवार और रविवार की सब्ताईग बंदी छोड़ कर सुबाद 6 बजे से रात 10 बजे तक बाजार खुले रहेंगे दुकानों और प्रतिस्टानों को खोलने की अनुमती रहेगी अभी तक सुबा 7 बजे से रात को 9 बजे तक ही बाजार खुले रहते थे मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने रविवार को अपने सरकारी आवास पर आएजित एक उचिस्तरिय वैचक में कोवेड-19 के सिती की समिक्षा के बाद ये फैसला लिया है मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद अपर मुख्य सचेव ग्रह अवनीश अवस्ती ने ये नए दिशा निर्देश चाली किये हैं अवनीश अवस्ती ने बताये कि पिशले 19 जून को जारी आदेश के मुताबिक प्रदेश में सुमवार से शुक्रवार तक यानिकी शनिवार रविवार सापताहिक बंदी सुबह 7 वे से रात 9 बजे तक कोवेड प्रोटकॉल के अनुपालन के साथ ही गती वीडियो के संच के कई राज्यों में अनलॉक की प्रक्रियात तेश हो गई है हाला कि कुछ राज्यों में अभी भी नाइट कर्फियू और वीकेंड कर्फियू लागू है तेजी से अनलॉक होती देश के बीच एक अच्छी खबर भी सामने आई है CII के एक सर्वे में दूसी लहे के प्रभाव में अर्थ वेवसात तेजी से उभरने की बात कही गई है दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेन अर्थोरिटी ने अनलॉक साथ को लेकर गाइडलाइन्स जारी कर दी है इस बार एजुकेशनल और इंस्टिउशनल ट्रेनिंग को ध्यान में रखते हुए राहत दी गई है हाला की लंबे समय से सिनेमा हॉल छेटर और मल्टिपलेक्स खोलने की मांग कर रहे है वेवसायों को अभी भी राहत नहीं मिली है अनलोक 7 के तहर दिल्ली में किसी भी तरह की ट्रेनिंग जैसे की दिल्ली पुलिस आर्मी की ट्रेनिंग या किसी संसान की स्किल ट्रेनिंग करमचारियों की ट्रेनिंग और स्कूल कॉलेज से जुड़ी ट्रेनिंग के लिए छूट दी गई है ऐसी ट्रेनिंग कराने के लिए आप DDMA की अनुमती नहीं लेनी होगी पंजाम याज से कुरोना नाइट कर्फियो और वीकेंड कर्फियो खतम हो जाएगा कॉलेज, स्कूल, कोचिंग सेंटर खुल सकेंगे हाला के स्टूरेंट्स और टीचर को कम से कम वैक्सीन का एक डोस लगे 15 दिन होने चाहिए, स्कूल बंद रहेंगे बता दें इंजोर 100 से ज़्यादा लोग जमा हो सकते हैं और बाहर की जगाओ पर 200 जमा हो सकते हैं बार सिनेमा हॉल की बात करें तो बार सिनेमा हॉल, रेस्टरांट, स्पा, स्विमिंग पूल, जीम, मॉल, खेल परिसर, संग्राल, चुडिया घर आदी खोले जा सकेंगे बशरते की सभी पात्र स्टाफ और सदस्या और आंगनतु कम से कम एक खुराक ले लें सिनेम काप्टन ने डी जी पी को नेताओं के खलाब कोविद नियमों को तोड़ने पर कारवाई करने के लिए भी कहा है बहीं बिहार की बात करें तो बिहार में कोविद नाइंटीन के हालात की समिक्षा के बाद सकार ने साथ जुलाई से प्रतिबंदों में धील देने संसान, ग्यारवी और बारवी तक के विद्यालें 50% चात्रों के उपस्तिती के साथ खुलेंगे उतरप्रदेश की बात करें तो हुआ सकार ने रविवार को कोरोना कर्फ्यूम में के लिए नए दिशा निर्देश लागू की है और दो घंटे की ठील दे दी गई है UFA Euro Cup के महा मुकावले में मेजबान इंगलेंट को पठकनी देका इटली चांपियन बन गया है पैनल्टी शूट आउट तक चले मुकावले में इटली ने इंगलेंट को पठकनी देका Euro Cup का खिताब अपने नाम कर लिया है 1968 के बाद Euro Cup में इटली की ये पहली खिताबी जीत है 55 साल बाद पाइनल में पहुँच रहें इंगलेंट का अपना पहला Euro Cup खिताब जीतने का सपना ठूट गया इससे पहले 90 मिनट के खेल में दोनों ही टीमें एक-एक से बराबरी पर रहीं जिसके बाद 6 मिनट का इंजिरी टाइम भी लिया गया इंजिरी टाइम में कोई भी टीम गोल नहीं कर सकी जिसके बाद 30 मिनट के एक्स्ट्रा टाइम का खिल हुआ एक्स्ट्रा टाइम के खेल में भी दोनों में से कोई भी टीम गोल नहीं कर सकी मुकाबला एक्स्ट्रा टाइम में भी बराबरी पर चूटने के बाद नतीजे के लिए पैनल्टी चूट आउट मेटली ने पांच में से तीन दफे गिंद को गोल पोस्ट में डाला जबकि इंग्लाइंड के खिलाडी ऐसा दो दपे ही कर सके इससे पहले खिताबी मुकाबले किश्टुवात ही रोमांच चक रही या तिहासे के बैंबली स्टेडियम में मैच किश्टुवात के बाद दूसरे ही मिनिट में लियू शौ ने शांदार गोल कर इंग्लाइंड को बढ़त दिला दी इंग्लाइंड ने एक शूने से आगे होने के बाउजित पूरे मैच में धिलाई नहीं बढ़ती और आक्रमक खिल का मुझायरा किया पहले हाफ की बात करें तो पहले हाफ में समापती तक इंग्लाइंड नेटली पर अपनी एक शूने की बढ़त बनाए रखी थी गुड मॉनिंग इंडिया में फिलाक लेता ही आप देखते रहें निज्वोल इंडिया